इस खेल में वित्तीय जोखिम का एक तत्व शामिल है और इसकी लत लग सकती है। कृपया ज़िम्मेदारी से और अपने स्वयं के जोखिम पर इसे खेलें। तो नमस्कार दोस्तों, ऑलराउंडर बात कर रहा हूं। तो स्वागत है आप सबका ऑलराउंडर फैमिली में। तो कैसे हैं आप सब, क्या चल रहा है? उम्मीद करता हूं कि सभी भाई अच्छे होंगे और मौज में होंगे। तो हैप्पी होली। सबसे पहले तो देखो आप सबको होली की हार्दिक शुभकामनाएं। सभी भाइयों को, मेरे छोटे और मेरे बड़े भाइयों को होली की हार्दिक शुभकामनाएं। अब चलते हैं मैच के रिगार्डिंग बात कर लेते हैं। और आप देख सकते हो कि टाइम देख सकते हो, सबसे पहले चार बज के दस मिनट। अब कुछ लोग ये मत सोचना कि भाई मैंने कोई अलार्म लगा के मॉर्निंग में जागा हूं। आप लोगों के लिए चार बज के दस मिनट पे मॉर्निंग हो सकती है, लेकिन मेरे लिए अब नाइट होने वाली है, क्योंकि अब आप लोग सोकर उठोगे तब मैं सोने जाऊंगा। अभी ऑल नाइट लगा दी, बहुत सारी चीज़ें थी, बहुत सारे काम करने थे मैच के रिगार्डिंग, बहुत सारी इंफॉर्मेशन थी जो कि कलेक्ट किए, जो आने वाले कल के मैचेस हैं, Peshawar Zalmi versus Lahore Qalandar, Islamabad United versus Multan Sultan. तो बहुत ज़्यादा मेहनत की है, तभी लेट हो गया मैं आज वीडियो अपलोड करने में। तो भैया मैंने आप लोगों से क्या बोला था, बोल कर गया था कल की जो मैच हुआ था उसके बारे में बात कर लेते हैं एक मिनट के लिए। कराची किंग वर्सेस क्वेटा के, क्वेटा का जो मैच था, मैंने आप लोगों से क्या बोला था कि क्वेटा ग्लेडिएटर का जब जब मैच होता है सुपर से भी ऊपर वाला होता है, वो भी वो भी कराची किंग के साथ। तो Karachi King versus Quetta Gladiator same team है, एक ऊपर एक नीचे वाली टीम थी। क्वेटा की भी हालत खराब है, कराची की भी हालत खराब है। जब दोनों टीमें खराब खराब मिल जाएंगी तो भाई मैच कैसा होगा? <laughs> मैच तो बहुत अच्छा होगा ना, जो कि आज मैच बना। आठ पैसे का जैकपॉट बना है आज का। आठ पैसे कराची किंग बोर्ड पर फेवरेट नजर आई और वहां से क्वेटा दो ओवर में जीती है लास्ट के। गुप्टिल ने जिताया ये मैच। गुप्टिल ने ही तेरह पैसे का जैकपॉट उड़ाया था और गुप्टिल ने ही आठ पैसे का जैकपॉट उड़ाया था। तो कई मायने में अगर देखा जाए तो सबसे बेटर टीम है क्वेटा ग्लेडिएटर। जब जब खेलती है तब तब जैकपॉट कुछ ना कुछ देकर जाती है, कलर तो देकर जाती है। तो मैंने आप लोगों से सिंपल से फॉर्मेट में बता दिया था कि बहुत अच्छा मैच होगा, अच्छा कलरफुल मैच होगा, दोनों साइडेड आप प्लस हो सकते हो, एंटरटेनमेंट कर सकते हो। और मेरी उम्मीद के अनुसार आप लोगों ने किया भी होगा। अगर इस मैच में भी अगर आप लोगों का प्रॉफिट नहीं हो पाया, लॉस ही हुआ हो, तो भाई आप लोग क्रिकेट छोड़ दो, आप लोगों की बस की बात नहीं है। तो ये वाला मैच मैंने अपने टेलीग्राम चैनल पर नहीं कराया था, पेड में कराया था। जो भाई पेड में आए थे, इंटरेस्टेड थे, जिन्होंने पेमेंट किया था, उनके साथ ये वाला मैच कराया था और अच्छा खासा जैकपॉट कैश कराया था। और एक बात और बोलूंगा, सबसे पहली बात तो ये है कि अगर कोई मैच आठ पैसे सात पैसे तक टीम लग जाती है, बेशक आप कराची किंग के साथ हो, तो आपको लॉस कट एंड बुकसेट बनाना चाहिए। वहां पे कोई आपसे बोलने नहीं आएगा, ये तो आपका दिमाग है। आप भी कई सालों से इस फील्ड में होगे, कई सालों से क्रिकेट खेल रहे हो, लॉस कट बुकसेट तो आपको अपने जहन में डालना ही पड़ेगा। यहाँ पे ये नहीं है कि बैक टू बैक आप मैचेस जीतोगे। आपकी टीम अगर बीस पैसे बोर्ड पर फेवरेट नजर आ गई तो भाई आपका काम हो चुका है। अगर आपने लॉस का ट्रेंड बुकसेट नहीं बनाया ना, उसके बाद भी आपका लॉस हो रहा है ना, तो फिर भाई कोई भी कुछ नहीं कर सकता। तो ऐसे मैचेस ही हो रहे हैं, आप कर भी क्या सकते हो उसमें। तो चलते हैं नेक्स्ट मैच के रिगार्डिंग बात करते हैं, जो कि भाई कल के दिन दो तीन मैचेस खेले जाएंगे। पेशावर जालमी लाहौर कलंदर का जो मैच है ढाई बजे से खेला जाएगा। इस मैच में सत्तर पैसे लाहौर फेवरेट नजर आ रही है। वहीं पर Islamabad United versus Multan Sultan का मैच है जो कि साढ़े सात बजे खेला जाएगा, जिसमें आपको सेम रेट मिल रहा है, बराबर का मुकाबला है। तो भाई मैचेस काफी अच्छे होने वाले हैं और सुपर डुपर होने वाला है कल का मैच, कल के दोनों मैचेस मेरे मेरे अकॉर्डिंग। क्योंकि देखो अब पीएसएल अपने एंडिंग की तरफ जा रहा है। और मैंने एक बात और बोली थी कि वुमेन डब्ल्यूपीएल जब से स्टार्ट हुआ है तब तक पीएसएल के मैचेस भी काफी अच्छे नजर आ रहे हैं, देखने को मिल रहे हैं। उसका रीजन सिर्फ इतना है कि कंपटीशन मिल रहा है मार्केट को। अभी तक कोई भी मैचेस नहीं चल रहे थे तब पीएसएल के मैचेस कैसे हो रहे थे कि फर्स्ट बैटिंग जीत रही थी, अब सेकंड बैटिंग जीत रही है, वो भी कलरफुल। जब जब सेकंड बैटिंग जीतती है तो मैचेस में कलर आता है। अभी तक एक ही ट्रेंड चल रहा था, सोलह सत्रह matches continue first batting first batting first batting, और अब सेकंड बैटिंग आज से जीतना चालू हुई है एक दो दिन से। कल इस्लामाबाद जीती, आज क्वेटा जीती। तो मैचेस अच्छे हो रहे हैं क्योंकि डब्ल्यूपीएल कंपटीशन दे रहा है और पीएसएल नहीं चाहेगा कि भाई हमारा व्यूवरशिप, हमारे जितने भी मेंबर्स हैं हमें ना देख के डब्ल्यूपीएल देखें, तो कंपटीशन बनता है, तो इसलिए ये मैचेस अच्छे हो रहे हैं। तो कल के दो मैचेस हैं, तो लाहौर वर्सेस पेशावर का मैच होगा पहले ढाई बजे, फिर उसके बाद Islamabad United versus Multan Sultan का होगा। और मैंने अभी तक जितनी भी प्रेडिक्शन अपने यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे शेयर की हैं आपके साथ, वो ज़्यादा से ज़्यादा ninety nine percent, ninety nine point nine percent accuracy के साथ सही निकली हैं। और मैं कोई भी टीम देकर जाऊं उससे मैटर नहीं करता। अगर मैंने कोई टीम दी और हमारी टीम वहां से बीस पैसे दस पैसे फेवरेट लग गई, तब जाके वहां से हारी, तो वो टीम हारी नहीं मानी जाएगी, वो जीती मानी जाएगी, वो विनिंग, विनिंग परसेंटेज में काउंट होगी। अब आप अपने अकॉर्डिंग कुछ भी बोलो कि भाई टीम हार गई, अब टीम हारे जीते हम भगवान नहीं हैं, हम प्रिडिक्शन कर सकते हैं, हम बता सकते हैं, मेहनत कर सकते हैं, जो कि कर रहे हैं। और उसके बाद भी प्रॉफिट भी निकल कर आ रहा है, आपके गोद में है, आपके आंखों के सामने है, पर उसके बाद भी आप अपनी आंखें बंद करके उस चीज को इग्नोर करते चलो तो फिर मेरा उसमें कसूर नहीं होगा। तो कल पेशावर जालमी वर्सेस लाहौर कलंदर के बारे में पहले बात करेंगे। तो भाई अगर हम देखा जाए तो इन अभी कहाँ पोजीशन है, मैं अपन सबसे पहले देखते हैं कि लाहौर सात मुकाबले खेले गए हैं, सात में से भाई एक ही मुकाबला हारी है, छह मुकाबले जीती है और अभी ये कंटिन्यूअस जीतती हुई चली आ रही है। कंटिन्यूअस अभी इसका विनिंग परसेंटेज ऐसा है कि अभी तक चार पांच मैचेस कंटिन्यू जीती है, अभी बिल्कुल भी नहीं हारी है ये, तो टेबल टॉपर है। और वहीं पर अगर हम बात कर लेते हैं पेशावर जालमी की, तो ये चौथे नंबर पर है। इसने पांच मुकाबले खेले हैं, तीन जीती है, तीन हारी है। तो अगर देखा जाए तो लाहौर के अकॉर्डिंग भाई कमज़ोर साबित हो रही है, और रेट के अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो रेट में भी कमजोरी है इसके अंदर, क्योंकि देखो लाहौर में एक चीज़, सबसे बड़ी चीज़ मैं बताऊं आपको, लाहौर में बैटिंग भी है, बॉलिंग भी है, फील्डिंग भी है, सारी चीज़ें नज़र आ रही हैं। इसलिए पूरी चीज़ें जब एक टीम पे मिल जाती हैं तो वो टीम का कॉम्बिनेशन बेटर हो जाता है, हर वो चीज़ मिल जाएगी। अगर रन आप लोग ज़्यादा बना देगी कोई टीम तो उसके पास बॉलर हैं, अगर इन्होंने रन ज़्यादा बना दिए, कम रन बनाए अगर लाहौर वालों ने, अगर टारगेट छोटा दिया तो ये डिपेंड भी कर लेंगे, जो कि क्वेटा के साथ किया। क्वेटा के साथ क्या बड़ा टारगेट था, छोटा टारगेट था, उसके बावजूद भी लाहौर ने डिपेंड कर लिया। क्यों कर लिया? अपनी बॉलिंग के दम पे। तो सेम यही कराची का क्या हुआ, कराची के पास इतनी अच्छी बॉलिंग नहीं थी, जो कि आज चेस हो गया। तो अगर हम इनकी बात करते हैं मैचेस की, तो पिछले दस मुकाबलों में से चार मुकाबले जीती है पेशावर जालमी, वहीं पर छह मुकाबले जीती है लाहौर कलंदर। तो यहाँ पे देखो लाहौर कलंदर ही बाजी मार रही है हेड टू हेड में भी। अगर हम यहाँ पे विनिंग पोल की बात करते हैं परसेंटेज की, तो यहाँ पे अड़तीस परसेंटेज चांसेस बता रहा है पेशावर जालमी के, और वहीं पर बासठ परसेंटेज चांसेस बता रहा है लाहौर कलंदर के। तो यहाँ पे भी लाहौर कलंदर बाजी मार रही है। तो देखो अगर ये मैच खेला कहाँ जा रहा है, रावलपिंडी क्रिकेट पाकिस्तान में खेला जा रहा है। अब ये गद्दाफी स्टेडियम लाहौर में नहीं खेले जा रहे मैचेस, तो थोड़ा बच के रहना, क्योंकि लाहौर के मैचेस लाहौर में हुए तब तब लाहौर जीती। High high percentage winning percentage रहता है उसका लाहौर में, लाहौर वाले मैचेस। ये अब कहाँ खेले जा रहे हैं? रावलपिंडी में। तो रावलपिंडी एक अलग पिच है, लाहौर एक अलग पिच है, उनका होम ग्राउंड नहीं है लाहौर वालों का। तो अगर हम पेशावर के अगर बैट्समैन की बात कर लेते हैं, टीम की बात करें, तो टीम में बाबर आजम कैप्टन है, जो कि परफॉर्मेंस दिखनी चाहिए, वो उस हिसाब से परफॉर्मेंस मैचों में आ नहीं रही है बाबर आजम की। वहीं पे वहाब रियाज बॉलिंग ठीक ठाक कर रहे हैं, कभी कभी पिट भी जाते हैं ये अपने चार ओवरों में। तो वहीं पे अगर हम बात करते हैं रदरफोर्ड, तो रदरफोर्ड देखो दिख रहे हैं, बट अभी अवेलेबल हैं क्या नहीं है, अभी तो मुझे खेलते हुए दिखे नहीं एक भी मैचेस में। अगर होते तो बहुत ज़्यादा बेटर नजर आती मुझे ये पेशावर जालमी, लेकिन है नहीं है तो उनकी बात नहीं करेंगे। अगर खेलेंगे तो पता नहीं है, प्लेइंग इलेवन में तो दिखते नहीं है मुझे अभी तक जितने भी मैचेस हुए। तो वहीं पे अगर हम देखो जल्दी जल्दी बात करते हैं, अभी हमें भी पता नहीं है कि कौन से प्लेयर खेलेंगे पेशावर में, कौन से प्लेयर नहीं खेलेंगे, क्योंकि देखो प्लेइंग इलेवन आती है टॉस के बाद, और टॉस होने में अभी आपको पता है कि मैच ही नहीं है अभी, मैच तो है ढाई बजे, तो मैं अभी आपको कैसे बता दूं कि कौन से प्लेयर खेलेंगे कौन से नहीं खेलेंगे। लेकिन तो भी मैं आपको ये बताता हूं कि इनके पास बाबर आजम और ये जो लड़का है मोहम्मद हारिस, ये यार फास्ट बहुत खेलता है। मतलब स्टार्टिंग में अगर पावर प्ले में रन मारता है, अपना बैट बैट मतलब घुमाता है, ऐसा नहीं है कि मान के चलो ये दब के खेले, दब के खेलने वाला प्लेयर मुझे नहीं लगता। अगर इसके बैट में बॉल आती है तो ये मारता चला जाता है, और इस इससे प्रॉफिट किसका होता है? इससे प्रॉफिट होता है टीम का।
तो वहीं पे अगर हम बात कर लें कोलर कैडमोर, तो भाई इनका परफॉर्मेंस अच्छा रहा है और मैं उम्मीद करूंगा कि ये वाले मैच में भी इनका परफॉर्मेंस अच्छा होगा। वहीं पे अगर हम बात कर लेते हैं भानुका राजापक्सा, तो भाई इनका जो नाम है उस हिसाब से इन्होंने काम नहीं किया है। इनका नाम तो अच्छा है, इन्होंने वर्ल्ड कप में काफ़ी अच्छी पारी खेल के अच्छी खेली थी, एशिया कप में भी अपनी टीम को जितवाया था, लेकिन वो पारियां वो इनिंग नज़र नहीं आ रही मुझे। और वहीं पे अगर हम गाते हैं रॉबन पॉमल, तो अभी एक मैच जिता के आए हैं हाल ही में, बहुत अच्छी पारी खेली थी रॉबन पॉवल ने। लेकिन भाई वही वाली बात है ना, ये ऐसे प्लेयर हैं जिनका मैं नाम ले रहा हूँ वेस्ट इंडीज के, ये चलते हैं तो मैच ख़त्म करते हैं, नहीं चलते तो फिर भाई नहीं चलते हैं, फिर कुछ इनसे बोल नहीं सकते आप लोग, ये ऐसे धमाके हैं। तो, तो मैंने आपको हर वो चीज़ समझा दी। अगर हम बॉलिंग की बात कर लेते हैं तो वहाब रियाज मिल जाएंगे इसमें, और अगर जो जो खेल रहे हैं उनकी बात करता हूँ मैं, मुजीब मिल जाएगा, मुजीब भी आ गया, चार ओवर फेंकेगा, अच्छी बॉलिंग करता हुआ दिखता है मुझे। तो जो खेल रहे हैं मैं उनकी बात कर रहा हूँ। अभी दो तीन प्लेयर की मैंने बात कर ली, अब वीडियो ज़्यादा बड़ा हो जाएगा अगर मैं और भी चीज़ें बताऊंगा। तो अब मैं पेशावर जालमी की बात देखो मैंने कर ली, अब लाहौर की मैन मैन प्लेयर की बात करता हूँ। अब लाहौर में शाहीन अफरीदी, चलो पहले बैटिंग की बात कर लेते हैं। तो बैटिंग में देखो ये वाला जो प्लेयर है अब्दुल्ला शफीक, भाई यार समझ में नहीं आता ये प्लेयर आया कहाँ से है, मैंने नाम भी नहीं सुना था इसका, लेकिन भाई जो भी है जैसा भी है मारता ज़्यादा है। पावर प्ले में इसको देखा है मैंने कि काफ़ी अच्छे रन मारते हुए। वहीं पे अगर हम बात करते हैं हैरी ब्रुक, अब ये अवेलेबल हैं क्या नहीं है ये पता नहीं है, अगर होते हैं तो फिर भाई बहुत स्ट्रांग नज़र आएगी लाहौर कलंदर। तो वहीं पे अगर फ़खर जमान की बात कर लें तो इनका भी बल्ला अच्छा चल रहा है पीएसएल में। तो वहीं पे अगर हम तीसरे प्लेयर की बात करते हैं, ये प्लेयर मुझे पता नहीं है खेलेंगे कि नहीं खेलेंगे, जो प्लेयर खेल रहे हैं उनकी बात कर रहा हूँ। तो बिलिंग भी काफ़ी अच्छा खेल रहे हैं, बिलिंग भी अच्छा खेल रहे हैं, फ़खर जमान अच्छा खेल रहे हैं, अब्दुल शफीक अच्छा खेल रहा है। तो ये तीन प्लेयर तो टॉप प्लेयर हो गए इनके। अब जो प्लेयर खेलते हैं या फिर बाहर बैठते हैं उनके बारे में अभी हम बोल नहीं सकते। अगर हम बॉलिंग की बात कर लें तो मैन हेडलाइन इनकी बॉलिंग है जो कि शाहीन अफरीदी है, हारिस रऊफ हैं, और ये जो प्लेयर है जमान खान, ये भी देखो भाई अच्छी परफॉर्मेंस करते हुए नज़र आ रहे हैं। अभी दो तीन मैचेस में इन्होंने काफ़ी अच्छी बॉलिंग की है, रन भी कम दिए, विकेट भी लिए। तो वहीं पे अगर हम बात कर देते हैं ऑलराउंडर की, तो ऑलराउंडर में यहाँ इनके पास राशिद खान है। राशिद खान ने पिछले वाले मैच में काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस दी थी। जो भी मैच का क्रेडिट अगर जाता है तो ये राशिद खान को जाता है। जीता हुआ क्वेटा मैच हारी थी राशिद खान की वजह से। तो देखो मैं आपको एक बात बताता हूँ, इनके पास काफ़ी अच्छे ऑलराउंडर हैं। एक इसमें से अगर हम नाम लेंगे डेविड वीजे, डेविड वीजे बहुत अच्छा ऑलराउंडर है यार, बॉलिंग भी कर लेता है, बैटिंग भी भाई बाद में हिटिंग कर लेता है। तो मैंने दोनों टीमों के कंपैरिजन में अगर मैंने नोटिस किया है तो मैं सिर्फ इतना बोलूँगा कि इस मैच में आपको अच्छा खासा कलर देखने को मिल जाएगा। ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे वाला मैच चलेगा। लास्ट में फिर भाई क्लोज एनकाउंटर भी हो सकता है। तो मेरे अकॉर्डिंग इस मैच का जो विनर हो सकता है, मेरे अकॉर्डिंग मेरे अकॉर्डिंग ये कोई ये कोई फिक्स विनर नहीं है, मैं आपको अपने अकॉर्डिंग बता रहा हूँ। फिक्स जो भी होगा वो साढ़े सात बजे आपको मिलेगा हमारे व्हाट्सअप पे। तो कल का जो मैच होगा, तो कल का जो मैच होगा, जो भाई आएंगे, जो भाई इंटरेस्टेड हैं, मैच प्ले करना चाहते हैं, तो पेड में मैच होगा, तो नंबर आपको दिख रहा होगा, तो नंबर आप अपने फ़ोन में सेव कर लो और मुझे व्हाट्सअप पे मैसेज कर देना, आपको रिप्लाई मिल जाएगा। तो जो भी होगा, जैसे भी होगा, जैसे कि आज जैकपॉट बनाया, मैच काफ़ी अच्छा हुआ, ऐसे ही कल का भी मैच, दो मैचेस हैं, तो उम्मीद मेरी यही है कि कल का काफ़ी अच्छा मैच होगा, सुपर से भी ऊपर होगा। तो भाई मेरे अकॉर्डिंग मैं अभी बोलकर जा रहा हूँ पेशावर जालमी, मैं पेशावर जालमी के तरफ जाना चाहूँ, तरह तरफ जाऊँगा, उनकी तरफ जाऊँगा, उनकी टीम की तरफ जाऊँगा। अब देखो क्या होता है, साढ़े सात बजे हंड्रेड परसेंट जो भी आएगा हमारे व्हाट्सअप पे आएगा। तो भाई आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि भाई ज़्यादा से ज़्यादा लोग मैसेज कर देना, पेड में काम करेंगे, कोई इतना बड़ा अमाउंट भी नहीं है जो कि आप पे ना कर पाओ, छोटा सा अमाउंट है तो भाई। लेकिन मैं इतना बोल रहा हूँ आप लोगों से, जो भी मैंने प्रिडिक्शन आप लोगों के साथ शेयर की पेशावर जालमी की, वो एज ए एंटरटेनमेंट पर्पस है, not a illegal activities. तो भाई इसका थोड़ा ख्याल रखना, कोई हम वीडियो इनलीगल एक्टिविटीज़ के लिए नहीं बना रहे, इंटरटेनमेंट पर्पस है, केवल इंटरटेनमेंट के लिए बना रहे हैं, प्रिडिक्शन के लिए बना रहे हैं, क्रिकेट लवर हैं इसलिए। तो मैं सिर्फ इतना बोल रहा हूँ, ये मैच का तो देखो क्लियर हो गया, मेरे अकॉर्डिंग इस मैच में पेशावर जालमी जीत सकती है। वहीं पर अगर हम Islamabad United versus Multan Sultan के बारे में अगर बात करते हैं, तो इस मैच में देखो मुल्तान सुल्तान जीतती हुई नजर आ रही है मुझे। दो प्रिडिक्शन देकर जा रहा हूं आप लोगों के साथ, तो एंजॉय कर लेना। एक तो देखो सबसे ऊपर पेशावर जालमी जो कि पहला मैच खेला जाएगा ढाई बजे, और दूसरा जो मैच खेला जाएगा मुल्तान सुल्तान वर्सेस लाहौर के बीच में, जो कि 95-98 पैसे इस्लामाबाद यूनाइटेड फेवरेट है, तो यहाँ पे मुझे मुल्तान जीतती हुई नजर आ रही है इस मैच में। तो दो मैचों की मैंने आपके साथ प्रिडिक्शन शेयर कर ली है। ये दो मैचेस एक ही सेम ही पिच में खेले जाएंगे, तो आपको बहुत सारी चीज़ें खुल के पता लग जाएंगी पहले वाले मैच से कि पिच कैसा बिहेव कर रही है। तो पहला मैच जरूर देख लेना आप, पहला मैच जो कि खेला जाएगा पेशावर जालमी लाहौर के बीच में, और दूसरा मैच भी सेमी पिच में खेला जाएगा, तो उससे आपको तजुर्बा मिल जाएगा, पता चल जाएगा कि पिच कैसा खेल रही है। तो मेरे अकॉर्डिंग दो टीमों के मैंने आपको प्रेडिक्शन शेयर किए हैं, और अगर अगर आप लोगों को प्रेडिक्शन चाहिए तो व्हाट्सअप ज्वाइन कर लीजिए, हमारा नंबर नीचे दिया गया है, तो नंबर सेव करके हमें एक छोटा सा मैसेज कर देना, कभी भी मैसेज कर देना, एनी टाइम, रात हो, दिन हो, दोपहर हो, शाम हो, कभी भी आपको रिप्लाई मिल जाएगा, और हम आपको अपने वीआईपी ब्रॉडकास्ट में ऐड कर लेंगे कल के मैच के लिए। तो तब तक के लिए ख्याल रखिए, चलते हैं, दुआओं में याद रखना। और हाँ, सबसे बड़ी बात, सबसे पहली बात कि भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मैंने आप लोगों के लिए देखो चार बज के दो मिनट पे भी वीडियो अपलोड किया, मैं चाहता तो सो भी सकता था, लेकिन भाई कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो कि भाई छूट जाती हैं तो फिर बड़ा बुरा लगता है। तो दो मैचों की प्रेडिक्शन देकर जा रहा हूँ, तो देख लेना, समझ लेना अपने अकॉर्डिंग।
ये केवल एज ए इंटरटेनमेंट पर्पस है, कोई हंड्रेड परसेंट सुपर श्योर नहीं है मेरे अकॉर्डिंग। क्योंकि यार देखो चार बज के दस मिनट पे वीडियो बना रहा हूँ, मैच होने में अभी काफ़ी टाइम है, कई घंटे हैं। तो भाई बहुत से प्लेयर होते हैं ऐसे कि भाई चेंज भी हो सकते हैं, ऊपर नीचे भी हो सकते हैं, बहुत से प्लेयर ऐसे भी इंजर्ड भी हो सकते हैं। तो कुछ भी अगर होता है ऊपर नीचे अगर होते हैं प्लेयर, उसकी वजह से अगर चेंज होता है टीम टीम का अपडेट, तो भाई आप लोग लॉस मत करना अपना। यहाँ चले आना, सीधा सिंपल सा फॉर्मेट दिया है, व्हाट्सअप का नंबर दिया है nine zero zero seven zero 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 six five zero seven two eight, save कर लो अपने फ़ोन में और आराम से मुझे एक मैसेज कर देना। आप, आपकी जो भी लिमिट होगी उस लिमिट के अकॉर्डिंग इस मैच में आपको प्ले कराएंगे, सुबह वाले में भी शाम वाले में भी। तो चलते हैं, तब तक के लिए देखो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना भाई, बहुत मेहनत लगती है वीडियो बनाने में, आपका कुछ नहीं जाता, आप वीडियो देख लेते हो जल्दी जल्दी निकाल के, पर हमें बहुत मेहनत लगती है। पूछो ज़रा, नाइट में जाग के वीडियो बनाना बहुत डिफिकल्ट होता है। इसलिए बोल रहा हूँ आप सभी भाइयों से कि भाई कल दो मैचेस हैं, आप सब लोगों के लिए वीडियो बनाया हमने और in as a entertainment purpose, not a illegal activities. तो यूट्यूब भाई, यूट्यूब वाले में अगर आप सुन रहे हो हमारा वीडियो तो वीडियो डिलीट मत किया करो आप लोग, हम कोई इलीगल एक्टिविटीज़ को बढ़ावा नहीं दे रहे, as a entertainment purpose video बना रहे हैं। तो चलते हैं, तब तक के लिए ख्याल रखो, दुआ में याद करो, तब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब करो। मिलते हैं कल के वीडियो।